इसमें कोई दो राहे नहीं है कि हिना खान बिग बॉस 11 की one of the most talked about celebrity contestant थी जब तक वो घर के अंदर थी तभी भी उन्होंने कई मौकों पर सुर्खिया बटोरी थी और अब बाहर आने के बाद भी वो सिलसला बना हुआ है अब जो हम आपको बताने जा रही हैं इस खबर से हिना खान के फैंस तो बेहत खुश हो ही जाएंगे और साथ ही हिना एक बार फिर limelight में आ जाएंगी बिग बॉस खत्म होने के बाद सब पस एक ही बात का इंतजार कर रहे हैं कि अब हिना खान नेक्स्ट उने छोटे परदे पर कब देखने मिलेगी तो दिल थाम के बैट जाएंगे फैंस क्यूंकि अब हिना खान छोटे परदे पर तो नहीं दिखने वाली अरे-अरे घबराईए मत क्यूंकि अब हिना सीधा दिखने वाली है बड़े परदे पर देरसल हाल ही में एक इंटर्विव में हिना ने Bollywood film में साइन करने की इच्छा जाहिर करते हुए कहा I want to do good work, whether it is TV or films. I'm reading scripts as far as films are concerned. So if something materializes, I will definitely like to take it up. As of now, I would like to take a break from reality shows. As far as TV and films are concerned, I'm considering films to again take a leap of faith and take one step ahead in my career and see how it goes. You should never give up. You never know, people have seen me in a different light for three months, so it might even click. खेर, Big Boss 11 ने हिना खान के image को completely एक नया makeover दिया है. एक सीधी साधी बहु से, आज वो बन गई है one of the most stylish personality on TV. So don't be surprised, अगर करको सच में वो किसी बड़े बैनर के अंडर बन रही फिल्म में लीड रोल में नज़र आए. क्या आप भी excited है हिना को बड़े परदे पर देखने के लिए? बताईए हमें अपने comments के जरीए. क्या आप भी बन लीड़े पर देखने के जरीए.